दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले bihar amin बहाली सत्रह सड़सठ पोस्ट के बारे में। यहाँ पे गुड न्यूज़ है, उसके लिए जानिए Admit card कब आएगा और एग्जाम कब होगा, ये सब के बारे में मैं आपको पूरी जानकारी पूरी डिटेल के साथ बताऊंगा। तो इसके लिए वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आप लोग हेडलाइन देख सकते हैं, दिया गया एक अमीन बहाली, ठीक, जांच चयन के चेयरमैन व पूर्व डीजीपी करेंगे। पहले जांच होगा, चेयरमैन करेंगे और पूर्व डीजीपी करेंगे। उसके बाद डिटेल के साथ दिया गया, हम लोग डिटेल के साथ बात करने वाले। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते दिया गया कि अमीन बहाली की जांच का जिम्मा जो है पुलिस चयन बोर्ड के चेयरमैन व पूर्व डीजीपी के एस द्विवेदी को दिया गया, ठीक ना। न्यायमूर्ति डॉक्टर अनिल कुमार उपाध्याय जो है यहाँ पे की एकल पीठ ने आशीष प्रकाश एवं अन्य की ओर से जो है दायर रिट याचिका पर सुनवाई के बाद जो है ये आदेश दिया है। कोर्ट को बताया गया कि राज्य में सर्वेक्षण के बाद जो है यहाँ पे अमीनों की बहाली के मेरिट लिस्ट में धांधली हो रही है, ठीक ना। यहाँ पे मेरिट लिस्ट जो निकलेगा उसमें बोल रहा है धांधली हो रही है, मेरिट लिस्ट में कम अंक आने वाले की बहाली हो रही है जबकि उनसे अधिक अंक वाले की नियुक्ति नहीं हो रही है, ठीक। इसके कारण हाईकोर्ट के केस दायर करना पड़ रहा है, ठीक। कोर्ट ने अमीन बहाली से जुड़े सभी दस्तावेज की जांच करने के आदेश पुलिस चयन बोर्ड के मौजूद चेयरमैन तथा पूर्व डीजीपी के एस द्विवेदी को दिया है, ठीक। साथ ही राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के प्रधान सचिव को अमीन बहाली से जुड़े सभी उम्मीदवारों का आवेदन पत्र काउंसलिंग रजिस्टर सौंपने को कहा है, ठीक। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो अमीन की बहाली हुई है उसका जो है वहाँ पे बहुत सारा का मेरिट लिस्ट में धांधली हुआ है, ठीक ना। यहाँ पे देख सकते हैं, जब तक ये क्लियर नहीं होगा तब तक आपका सत्रह सड़सठ पोस्ट वाला का Admit card नहीं आएगा और ना ही एग्जाम होगा। मतलब कि अभी भी इसका कोई डेट फिक्स नहीं किया गया है, इसका पहले जांच किया जाएगा, उसके बाद जो है सत्रह सड़सठ पोस्ट का अमीन का जो है एग्ज़ाम Admit card दिया जाएगा, उसके बाद जो है उसका एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो अभी आप लोगों के पास टाइम है, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, Twitter पे एक आंदोलन रखिए कि bihar amin का एग्ज़ाम जल्द से जल्द करवाइए। तो आप लोग बोलिएगा तो मैं उस पर वीडियो बना दूंगा, किस दिन रखिएगा डेट फिक्स कर लीजिए, उसके बाद कमेंट में डेट बता दीजिए, मैं उस दिन वीडियो बना के डाल दूंगा और Twitter पे आप लोगों को जाके रीट्वीट कर देना है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी, इस वीडियो को Like करें और चैनल पर पहली बार आए चैनल को subscribe करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।